कांधे पे गमछा देख के ना समझो कि चरवैया हैं बाबू, धांस देंगे सीने में, हम यूपी वाले भैया हैं। अब क्या है कि भोजपुरी में एक दाग लग चुका है अश्लीलता का, तो हमने उसी अश्लीलता को दूर करने के लिए हमने भोजपुरी में एक नया ट्रेंड लाया कि हो ताट चर्चा तो अब परचा भी भराएगा, सत्ता में युवाओं का अब भाई चुन के जाएगा, युवा लोग के नेता बन विधायक युवा आएगा।
गौरव आज कई सारी फिल्मों में काम कर रहे हैं, आम्रपाली दुबे जैसी अभिनेत्री के साथ काम कर रहे हैं, तो वहीं अक्षरा सिंह के साथ भी फिल्मों की चर्चा है।
बेटा ये पूर्वांचल का गढ़ आजमगढ़ है, यहाँ बड़े से बड़े तूफान को भी रोक दिया जाता है, और हो गए तुम बाहुबली अपने यहाँ के बाबू, यहाँ बड़े से बड़े बाहुबलियों को भी दिन दहाड़े दौड़ा के ठोक दिया जाता है। हमने भौकाल वीडियो जब बनाना शुरू किया था तब आजमगढ़ में कोई बनाता नहीं था और आजमगढ़ का कोई नाम भी नहीं लेता था। लोग कहते थे कि आजमगढ़ का नाम लेते हैं तो कमरा नहीं मिलता है, तो हमने कहा जब कमरा नहीं मिलता तो इसी को माध्यम बना लेते हैं, इसी को वीडियो बनाते हैं। रडार में आओगे तो रगड़ दिए जाओगे, तोड़ के रख दूंगा अगर अकड़ दिखाओगे, दिखाएंगे असलियत रंगबाजी का तुमको भी, कभी घूमते घुमाते जब आजमगढ़ आओगे। कि तुम पवित्र तमसासी, मैं राजघाट का किनारा हूँ, तुम टापर सिविली कॉलेज की, मैं आजमगढ़िया आवारा हूँ।
एक बहुत ही पुरानी कहावत है, किसी ने सच ही कहा है कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। आज मैं आपको एक ऐसे युवा से मिलाने जा रहा हूं जो ना तो किसी परिचय के या तारुफ के मोहताज हैं, बल्कि खुद अपने हाथों से अपने मेहनत के बदौलत उन्होंने अपनी तकदीर और तदबीर ऐसी बनाई हुई है कि आज वो जहां जाते हैं लोग उनके साथ अ, सेल्फी लेने के लिए आतुर हो जाते हैं, लोग उनकी जम के तारीफ़ें करते हैं। देर न करते हुए हम आपकी मुलाकात करवाते हैं गौरव पंडित से, जो किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया आपका, और CIB india news के जितने भी दर्शक देख रहे हैं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत प्रणाम मेरे तरफ से।
अ, गौरव के विषय में बताऊं तो गौरव आजमगढ़ के रहने वाले हैं और भोजपुरी फिल्मों में आजकल काम कर रहे हैं, लेकिन मैं गौरव को तब से जानता हूं जब गौरव अपने संघर्ष के दिनों में थे और बड़ी मेहनत और मशक्क़त के साथ एक छोटे से छोटे रोल को भी जिस तरह से वो निभाते थे, उसको अदा करते थे, उसको देख करके मुझे लगा कि ये लड़का तो एक ऐसा धमाका है जो आने वाले भविष्य में विस्फोट करेगा फिल्मी दुनिया के रुपहले पर्दे पर। और कहीं ना कहीं मेरी वो जो बातें थी वो सच साबित हुई। गौरव आज कई सारी फिल्मों में काम कर रहे हैं, आम्रपाली दुबे जैसी अभिनेत्री के साथ काम कर रहे हैं, तो वहीं अक्षरा सिंह के साथ भी फिल्मों की चर्चा है, तो दिनेश लाल यादव निरहुआ जैसे सुपरस्टार के साथ भी इनकी अ, फिल्में हमको देखने को मिल रही हैं। तो कब से ये सफ़र शुरू हुआ गौरव? क्योंकि हमने आपसे पहले तो बात किया हुआ है, लेकिन फिर काफ़ी अरसा हो गया, तो हमारे दर्शक ये जान लें कि कब से ये सफ़र, ये सिलसिला कब से शुरू हुआ है।
अब आपसे क्या बताना है, पहला इंटरव्यू तो आप ही किए थे।
काफ़ी दिन हो गया ताकि हमारे दर्शक अपडेट रहें।
और हाँ, हम जब शूटिंग कर रहे थे मुझे वो दिन कभी नहीं भूलेगा। और मैंने ज़िंदगी में पहली बार अगर किसी मीडिया को कैमरा फेस करना मैंने सीखा तो वो आपकी ही then है। वो पहला इंटरव्यू भी आपने ही लिया था। हमारे एक नॉर्मल शूट चल रहा था, यूट्यूब के वीडियो का शूट चल रहा था। वो हमारे आज़मगढ़ में एक आरटीओ का क्षेत्र पड़ता है, वहाँ एक फाइटिंग का क्लाइमैक्स चल रहा था और वहाँ पे आप आए थे, इंटरव्यू लिए थे। वहीं से मेरी शुरुआत हुई थी और वहीं से हमने धीरे धीरे सब चीज़ सीखना शुरू किया था।
तब घर के लोगों का आपने बताया था बहुत प्रेशर भी रहता था कि गौरव पढ़ाई लिखाई करो, सही ढंग से काम करो, कहाँ पे जा रहे हो?
हाँ, बहुत प्रेशर तो इतना रहता था कि मुझे मुझे एक दौर ऐसा आ गया था कि मुझे लगा नहीं हो पाएगा यार, अब जब तक फैमिली साथ नहीं रहेगी कुछ नहीं हो पाएगा, चाहे कोई भी हो, मैं ही नहीं, अगर फैमिली नहीं साथ है तो आप नहीं कर पाएंगे, कर भी पाएंगे तो बहुत मुश्किल की बात होगी। तो बहुत सारा प्रेशर होता था। एक समय था कि मैं रुक सा गया था, तो फिर हमारे गुरुजी हैं संतोष श्रीवास्तव जी, उनका फ़ोन आता है। मैंने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा दिया था कि नहीं यार अब आज के बाद मुझसे नहीं हो पाएगा, मैं थक गया हूँ, ऐसे करके स्टेटस लगाया था।
हम्म। हम्म।
और जैसे स्टेटस संतोष भैया ने सीन का, तुरंत उनका फ़ोन आता है कि क्या कर रहा हो ये, अब तो तुम्हारी शुरुआत होने वाली है।
हम्म।
तो फिर धीरे धीरे शुरुआत हुई थी। फिर आप लोग भी प्रोत्साहित किए थे, बहुत सारे आ, लोगों ने मुझे डांटा फटकारा था कि नहीं तुम धैर्य रखो, सब अच्छा होगा। तो फैमिली का भी सपोर्ट नहीं मिलता था, लेकिन उसी फैमिली में मम्मी मेरी बहुत सपोर्ट करती थी, जिसकी वजह से मैं अपनी रफ्तार को रोका नहीं और धीरे धीरे बढ़ता चला गया।
अभी कौन कौन सी फिल्में कर रहे हैं और कौन कौन सी फिल्में कर चुके हैं?
अभी देखिए चौपाल के लिए मैं कल से एक फिल्म शुरू कर दूंगा, वेब सीरीज़ शुरू कर दूंगा।
हम्म। हम्म।
इसके पहले मैं गौनवा की साड़ी करके अभी दो दिन पहले मैंने शूटिंग कंप्लीट करके आया जौनपुर से।
हम्म।
उसके पहले मैंने चीख की थी निरहुआ भैया के साथ, उसके पहले मधुमती की थी आम्रपाली मैडम के साथ। तो ये पीछे की सारी फिल्में हैं, जिसमें एक तो टीवी पे धमाल मचाए हुए है बड़की दीदी जो अंजना मैडम के साथ थी, ससुराल का दीवाना था समर भैया के साथ। सारी फिल्में हैं, अच्छा खासा रिस्पांस दे रही हैं, बहुत सारा प्यार लोग कर रहे हैं, मैं इसका बहुत आभारी हूँ।
अमूमन आपने देखा होगा कि जो भोजपुरी फिल्मों के हीरो हैं, वस्तुतः वो बिहार बिहार का एक एक वर्चस्व है। चाहे हम आ, बात करें पवन सिंह की या फिर बात करें खेसारी लाल यादव की, वहीं दिनेश लाल यादव निरहुआ हैं गाजीपुर के। आजमगढ़ में आ, समर सिंह के अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई कंटिन्यू इस फील्ड में काम किया है। तो एक नया सितारा उदय हो रहा है। और लेकिन आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे एक होता है कि हर कोई हीरो बनना चाहता है, आप विलेन बनना चाहते हैं?
विलन मजबूर हूँ, मेरी आवाज़ थोड़ी सी हैवी है और इमोशंस नहीं आ पाते हैं मुझे, एटीट्यूड ज़्यादा निकलते हुए, मैं कुछ अच्छी भी बोलता हूँ। अब तो सबको आदत हो गई, सब लोग जान गए धीरे धीरे कि ये अच्छी अच्छी बात भी बोलता है तो जैसे लगेगा कि टेढ़ा ही बोल रहा है।
हम्म।
तो अब लोगों को आदत हो गई मेरी आवाज़ का भी, मेरी आवाज़ ही भगवान ने ऐसा बना दिया है कि अच्छा भी बोलता हूँ लगेगा टेढ़ा बोलता है। तो इसलिए मुझे, और मेरी पर्सनालिटी भी थोड़ी सी हैवी है, तो मुझे लगा था कि नहीं आ, विलन कैटेगरी में ही जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और मेरा चलने फिरने रहने खाने पीने का सब अंदाज जैसे लगेगा कि हाँ गुंडों वाली हरकत इसकी है, तो मैंने इसलिए उस फील्ड को चूज़ किया।
इसी एटीट्यूड और टशन ने आज़मगढ़ को एक नई पहचान, एक युवा ने दी। आजकल भौकाली आज़मगढ़ हो गया।
बिल्कुल, जब मैंने इंस्टाग्राम, जैसे मेरा अकाउंट भी है गौरव पंडित यूपी पचास नाम से हमारा इंस्टाग्राम पे अकाउंट भी है, शुरुआत तो हमारी वहीं से हुई थी। तो हमने भौकाल वीडियो जब बनाना शुरू किया था तब आज़मगढ़ में कोई बनाता नहीं था और आज़मगढ़ का कोई नाम भी नहीं लेता था।
हम्म।
लोग कहते थे कि आज़मगढ़ का नाम लेते हैं तो कमरा नहीं मिलता है, तो हमने कहा जब कमरा नहीं मिलता तो इसी को माध्यम बना लेते हैं, इसी को वीडियो बनाते हैं हम लोग।
हम्म।
तो हमने एटीट्यूड वीडियो बनानी शुरू की और आज़मगढ़ का नाम लेके वीडियो बनाना शुरू किया और पहला क्रिएटर आज़मगढ़ का हूँ जो मैं आज़मगढ़ का नाम लेके डायलॉग बनाता था। और आज़मगढ़ वालों ने इतना इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया कि आज मैं जो भी हूँ वो आप सबके सामने।
अब तो आज आज तो जिधर देखिए आपकी आवाज़ को इस्तेमाल करके रील्स बनाई जा रही है।
हाँ, तो वही तो, अब मैं चूँकि आज़मगढ़ को भौकाल वीडियो बहुत पसंद है, यहाँ के लोग प्यार मोहब्बत ये सारी लाइनें बिल्कुल पसंद नहीं करते। मैंने बहुत सारी लाइनें बनाई थी लेकिन वो फ्लॉप हो गई, प्यार वाला सब फेल हो गया।
हम्म। प्यार वाला फेल हो गया, अब भौकाल वाला
आप इतना फेल हो गया कि प्यार वाली लाइन भी हमको अब दूर दूर तक याद नहीं आती है, ना मेरे दिमाग में चलता है कि हम प्यार वाली लाइन बोलें। क्योंकि
पहला भौकाली कौन सा था?
पहला भौकाली वीडियो था कि रडार में आओगे तो रगड़ दिए जाओगे, तोड़ के रख दूंगा अगर अकड़ दिखाओगे, दिखाएंगे असलियत रंगबाजी का तुमको भी, कभी घूमते घुमाते जब आज़मगढ़ आओगे। ये वीडियो हमारी बहुत वायरल हुई थी और आज़मगढ़ वालों ने इसको बहुत सराहा था, बहुत प्यार दिया था और तब से फिर धमाका धमाका आते चला गया।
हम्म। एक आध दो ताबड़तोड़ हो जाए,
नॉर्मल ऐसी लाइन थी कि तुम पवित्र तमसा सी, मैं राजघाट का किनारा हूँ, तुम टापर सिविली कॉलेज की, मैं आजमगढ़ यहाँ आवारा हूँ।
ये ज़्यादा चला नहीं था।
<laughs> ये ज़्यादा नहीं चला था।
<laughs> भौकाल वाला दो एक कंटिन्यू हो जाए।
हाँ, एक भौकाल ये था कि बेटा ये पूर्वांचल का गढ़ आजमगढ़ है, यहाँ बड़े से बड़े तूफान को भी रोक दिया जाता है, और हो गए तुम बाहुबली अपने यहाँ के बाबू, यहाँ बड़े से बड़े बाहुबलियों को भी दिन दहाड़े दौड़ा के ठोक दिया जाता है।
एक जिसकी वजह से कंट्रोवर्सी हुआ था अभी हाल ही में।
एक ये वो तो यूपी वाला था कि कांधे पे गमछा देख के ना समझो कि चरवैया हैं, बाबू धांस देंगे सीने में, हम यूपी वाले भैया हैं।
हाँ
एक एक अब लगातार हो रहा तो पूर्वांचल पे सुना दे रहे हैं।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
पूर्वांचल पे था कि दिल्ली गए मुंबई गए, घूमे एमपी और हिमाचल में, पर साला भौकाल तो देखने को तब मिला जब आए यूपी के पूर्वांचल में।
क्या बात है। तो ये ये कहाँ से आपको लाइनें कहाँ से चूज़ करते हैं, कैसे मतलब इमेजिन करते हैं किस तरह की चीज़ें दर्शकों को पसंद आएंगी, ये पंच लाइनें कहाँ से ढूंढते हैं?
अब तो दर्शकों का मूड मैं रीड कर लिया हूँ, पढ़ लिया हूँ पूरा, मुझे पूरा मैं समझ जाता हूँ कि दर्शक को चाहिए क्या।
हम्म।
आज मैंने वीडियो बनाई है तो कल वाली वीडियो क्या चाहिए, तो मुझे अब तो सब पता हो गया है कि मूड क्या है आज़मगढ़ का, पूर्वांचल का, उत्तर प्रदेश का मूड क्या है, क्या पसंद करते हैं लोग। तो पहले तो मैं लाइनें लिखता था खुद, लेकिन अभी क्या है कि काम बढ़ गया, अब सिनेमा भी करना है, गाना भी करना है और रील्स भी बनाना है, तो काम बढ़ गया है। तो काम बढ़ गया है तो मेरे सहयोगी मित्र लोग जो हैं वो काम को बांट लिए हैं। जैसे लिखने का काम कोई करता है, वीडियो शूट का काम कोई करता है, वीडियो एडिटिंग का काम कोई करता है, मैनेजमेंट का काम कोई करता है। अब तो मुझे अपना एक मैनेजर भी रखना पड़ा है, वो पूरा मैनेज करते हैं कि गाना इनका करना है ऐसे, डायलॉग इनका ऐसे करना है, फिल्में ऐसे करनी है, तो पूरा मैनेजमेंट का सिस्टम एक लोग ले लिए हैं। अब पूरी टीम है, अब काम मेरा आसान हो गया। जितना काम टफ था पहले, अब उस उतना बिल्कुल भी नहीं रह गया, सब आसान हो गया है।
गौरव, हमने अक्सर देखा है जब सफलता मिलती है तो लोग पिछली चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं। तो जैसे आपने बताया कि हम सभी ये जानते भी हैं कि आपकी आवाज़ पे रील्स लोग बनाते हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ज़्यादा पॉपुलैरिटी या जैसे करियर आगे बढ़ेगा, ये पीछे जो गौरव पंडित ऑफिशियल यूपी फिफ्टी वगैरह ये पीछे छूट जाएगी?
कभी नहीं भैया, पूरी ज़िंदगी आज़मगढ़ को नहीं भूल सकता।
हम्म।
और आज़मगढ़ ही क्या, मेरे साथ जो भी लोग मेरे साथ शून्य से चले थे उनको मैं आज भी साथ रखा हुआ हूँ, आज भी मेरे साथ लोग हैं।
हम्म।
मेरे जो भी संघर्षों के दौर से, जैसे मेरे गांव का ही एक लड़का है, गोविंदा चौहान नाम का लड़का है, जब मेरा पूरा गांव विरोध करता था तो वो मेरे साथ अकेले लड़का खड़ा था। मेरी उम्र से आधी उम्र का होगा, लेकिन उसको मैं हमेशा साथ रखता हूँ। तो मेरे अंदर ये आदत नहीं है और आगे भी ऐसा कभी देखने को नहीं मिलेगा। जो भी मेरे साथ शुरू से रहे हैं वो आज भी मेरे साथ हैं। जिनको अपने से छोड़ के जाना होगा मैं उनको भी मना लेता हूँ, अगर नहीं मानते हैं तो बात अलग है।
और भौकाली डायलॉग बोलते बोलते गौरव पंडित ने अब भौकाली गाना भी शुरू कर दिया है।
अब क्या है कि भोजपुरी में एक दाग लग चुका है अश्लीलता का, तो हमने उसी अश्लीलता को दूर करने के लिए हमने भोजपुरी में एक नया ट्रेंड लाया, डायलॉग के साथ गाने।
हम्म। हम्म।
आपको इसके मेरे से पहले कोई ऐसा गाना आपको नहीं मिलेगा जो गाने में डायलॉग।
हम्म।
तो हमने एक नया चीज़ चलाया कि गाने में डायलॉग।
हम्म।
तो मैंने कई गाने ऐसे गाए भी हैं जो इंस्टा पे इंस्टा में ट्रेंड भी कर रहे हैं।
हम्म। युवा विधायक वाला सुना।
हाँ, विधायक युवा आएगा एक गाना अभी देखिए इंस्टाग्राम पे अभी भी ट्रेंड कर रहा है लगभग बीस दिन से।
हम्म।
उसमें लड़की गाती है कि बाबू करेला तू हूँ सबके मैनेज हो, युवा में बाटे तो हर बहुते करेज हो। तो लड़का कहता है कि हो खताट चर्चा तो अब पर्चा भी भराएगा, सत्ता में युवाओं का अब भाई चुन के जाएगा, युवा लोग के नेता बन विधायक युवा आएगा। ये गाना हमारा विधायक युवा आएगा।
राजनीति में तो नहीं जाना है ना?
आ, आगे का नहीं कह सकता क्योंकि फ्यूचर किसी ने देखा नहीं है, बट अभी तक कोई मूड नहीं है।
हम्म। आगे फिल्मों में ही करियर
अभी मुझे फिल्मों में ही करियर बनाना है और ऊपर वाले की मेहरबानी से धीरे धीरे झंडा गड़ भी गया है।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में आपको कौन सा ऐसा हीरो है जो लगता है कि गौरव पंडित को मुझे इनके जैसा काम करना है, या आ, मतलब कोई आदर्श हो आपका?
खैर अब तो हमारे निरहुआ भैया फिल्में कम कर दिया, नहीं तो मैं आदर्श उन्हीं को मानता हूँ।
हम्म।
एक्टिंग के मामले में अभी तक मुझे भोजपुरी में उनके जैसा नहीं कोई दिखा।
हम्म।
और रवि किशन भैया को, दो लोग मुझे बहुत पसंद हैं और दोनों लोग में कोई छोटा बड़ा किसी को नहीं मानता हूँ, दोनों लोगों को बराबर मानता हूँ।
हम्म। हम्म।
और सीखता हूँ, क्योंकि रवि किशन के ही रास्ते पे मुझे चलना है। मुझे भोजपुरी तक ही नहीं रहना, मुझे मेरा जो ड्रीम है वो साउथ का है।
साउथ का है।
बिल्कुल।
साउथ में क्या करना है?
साउथ में विलन का ही काम मुझे ज़्यादा पसंद है। वैसे मैंने कहा ना कि मैं एक कलाकार हूँ, जो भी मिलेगा करूँगा, लेकिन मेरा बेस्ट रहेगा कि मुझे अगर विलन मिलेगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा।
हीरोइनों में कौन पसंद?
हीरोइन में भोजपुरी में आम्रपाली पसंद है और हिंदी में मुझे कोई पसंद नहीं है
हम्म। हिंदी में कोई पसंद ही नहीं है? कोई हीरोइन पसंद ही नहीं?
कोई हिंदी हीरोइन नहीं पसंद है, बस हीरो में ऋतिक रोशन पसंद है। और विलन में तो अब तो मान लीजिए वो हीरो थे पहले, अब अब विलन का काम कर रहे हैं। संजय दत्त मुझे पसंद है, विलन अगर वो करेंगे तो
संजय दत्त।
संजय दत्त।
चलिए कुछ और सुना दीजिए। एक आपका एक और आया है आज़मगढ़ को लेकर के गाना जो आया है, बदनाम आज़मगढ़ शायद।
हमारे जिला कैले रे बुचिया बड़ बड़ के गुलाम हवे, ए! अरे आज़मगढ़ सही ना करे जा सगरो जगह बदनाम हवे। मतलब लड़की कुछ चैलेंज करती है तो लड़का बताता है कि बाबू घबराओ नहीं, ये आज़मगढ़ ऐसे ही थोड़ी बदनाम है।
आज़मगढ़ बदनाम है?
हाँ बदनाम है, बदमाश बदनाम है बदमाशी के मामले में।
बदनाम है, बदमाशी के मामले में।
अगर बदनाम इसलिए है कि भाई अगर देखिए आप बदतमीजी करेंगे तो हम छोड़ेंगे नहीं, इस मामले में बदनाम है। और बदनाम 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 से ना लीजिएगा।
अच्छा अच्छा। गौरव जी, आखिर में चलते चलते एक भौकाली डायलॉग हो जाए।
आ, एक डायलॉग है कि जिस शहर में आने से पहले अपनी अकड़ को लोग जेब में रख लेते हैं, महोदय जी बस हम उसी शहर से बिलोंग करते हैं।
चलिए दोस्तों, हमने बातचीत किया एक भौकाली अभिनेता से। अमूमन आप जब किसी अभिनेता से पूछ लीजिए, एक्टर से पूछ लीजिए क्या बनना है, तो वो टॉप क्लास का हीरो बनने की बात करता है, लेकिन इनको विलेन बनना है, वो भी साउथ इंडस्ट्री में जाना है। और बहुत सारे प्रोजेक्ट पे ये काम भी शुरू कर चुके हैं। आम्रपाली दुबे के साथ भी है, निरहुआ के साथ कम काम कर चुके हैं। तो आगे आने वाला भविष्य आज़मगढ़ के इस सितारे का बहुत ही शानदार है, बुलंद है। और ढेर सारी दुआएं दीजिए अपने इस बेटे को, अपने भाई को, ताकि इसी तरह से आज़मगढ़ का नाम जो भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री है, जो साउथ इंडस्ट्री है, या मैं तो कहूँगा कि जो हमारा सिनेमा है, वो सिनेमा जगत में छाए रहे। ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ विदा लेते हैं आपसे। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद और CIB India news के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। खूब प्यार दीजिए ताकि मैं जो सपना सजा के रखा हूँ वो मेरा सपना पूरा हो सके, और आप लोग करते भी हैं। <laughs> Thank you.
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।